दोस्तों, जब घर का सबसे छोटा बच्चा बिगड़ जाता है तो वो कैसा लगता है अब आप सामने देखिए, क्योंकि ये है Maruti Suzuki Alto K10 with black colour. अभी तक आपको ऑल्टो में छह कलर कॉम्बिनेशन मिलते थे, लेकिन अब आपको यहाँ पर जो आप सामने देख रहे हैं एक नया कलर, यानी जिसे आप ब्लैक एडिशन कह सकते हैं, वो आपको यहाँ पर मिलता है। ये इसका vxi variant है और प्राइस में maruti ने कोई अलग प्राइस टैग इसको नहीं दिया है इस कलर की वजह से। तो ये vxi variant अभी आपको पाँच लाख पाँच हजार रुपए ex-showroom में मिल जाता है। अब ओवरऑल ये पाँच लाख पाँच हजार रुपए में आपको क्या कुछ मिलता है, जरा हम उसकी भी बात करेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए कि ये छोटू लग कैसा रहा है। black colour में इस छोटू की कुछ बात ही अलग लग रही है, बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत प्रीमियम लग रहा है। एक अच्छा स्टांस जो है वो डेफिनेटली ये ऑल्टो अपना प्रूव कर रही है। सामने अगर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको हनीकॉम्ब स्टाइल ग्रिल जो है वो देखने के लिए मिलती है। सुजुकी का लोगो यहाँ पर आपको ऊपर दिया गया है। Normal reflector base halogen headlamp है और नॉर्मल टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं। साइड में अगर आप स्विच होते हैं तो ओवरऑल यहाँ से आप देखिए इस गाड़ी की प्रोफाइल। सबसे पहली चीज, ये जो आप इसके ORVMs देख रहे हैं, ORVMs को आप यहाँ से टॉगल के थ्रू एडजस्ट कर सकते हैं। ये जो टॉगल है यहाँ पर आपको इस तरीके से दी गई है जिसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। फोल्ड आपको मैनुअली ही करने पड़ते हैं। ब्लिंकर्स यानी इसके टर्न इंडिकेटर्स आपको फेंडर के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद आप अगर यहाँ पर टायर साइज की बात करेंगे तो आर थर्टीन साइज के नॉर्मल स्टील व्हील आपके पास है। आगे डिस्क, पीछे नॉर्मल ड्रम ब्रेक्स आपको ऑफर की जाती है। 145 80 R thirteen proper tyre size जो है वो आपको यहाँ पर मिलता है। ABS और EBD जो Standard फीचर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर डोर हैंडल्स जो हैं वो आपके लिए बॉडी कलर रहेंगे। रेयर सेक्शन की ओर जब आप शिफ्ट होते हैं तो यहाँ पर आपको फ्यूल फिलिंग लिड मिलती है और इसके पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी है 27, 27 लीटर की। रेयर प्रोफाइल से छोटू कैसा लग रहा है काले कलर में, मुझे एक बार कमेंट में जरूर बताना। मुझे बहुत सुंदर लग रहा है पर्सनली। काफी अल्टीमेट सा एक ग्रेस जो है वो ऑल्टो का इस black colour के साथ आ रहा है। ऊपर एक स्टॉप लैंप है, डिफॉगर वगैरह इसके किसी वेरिएंट में आपको मिलते नहीं है। सुजुकी का लोगो ऑल्टो k10 मेंशन किया गया है और एक स्क्वायर्ड ऑफ शेप में टेल लैंप्स आपके पास है। यहाँ पर टर्न इंडिकेटर अभी जल रहा है, स्टॉप लैंप है, सब कुछ आपको नॉर्मल हाइलोजन मिलेगा, एलईडी का कहीं पर यूज नहीं किया गया। रेयर बम्पर पर आप आइए और रेयर बम्पर पर आपके पास दो पॉइंट्स हैं यहाँ पर अल्ट्रासोनिक रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के। नीचे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक आपके पास एग्जॉस्ट टेल पाइप, इधर वेल्डेड टो हुक, गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस का आपको यहाँ से प्रॉपर आइडिया जो है वो डेफिनेटली लग जाएगा।
फिर आप दूसरी साइड में स्विच हो जाइए और यहाँ से भी आप देखिए, मेरे को बहुत सुंदर लग रही है। पर्सनली black colour के साथ इस गाड़ी का ग्रेस बढ़ चुका है। पाँच लाख पाँच हज़ार रुपये कॉस्ट करती है तो एक्सटीरियर के इस कलर की वजह से इसकी प्रोफ़ाइल अल्टीमेट हो चुकी है। छोटू बिगड़ ज़रूर गया है, लेकिन छोटू देखने में सुंदर लग रहा है, क्यूट लग रहा है। चलिए इंटीरियर की बात करते हैं। इंटीरियर में आपको क्या कुछ मिलता है vxi में जरा थोड़ा सा आपको वो भी बता दूँगा। और यहाँ पर सबसे पहले आपको चाबी दिखाता हूँ। तो चाबी ये है, यानी आपको इस तरीके से मैनुअल जो चाबी है वो प्रॉपर मिलेगी, कोई सेंट्रल लॉकिंग वगैरह आपको इसके ऊपर नहीं मिलती है। जब भी आपको अपनी गाड़ी को लॉक करना होगा तो फिजिकली आपको यहाँ पर इस तरीके से चाबी जो है वो इंसर्ट करनी होगी, तभी आप इसे लॉक कर सकते हैं और अनलॉक कर सकते हैं। लेकिन इस चाबी को रोटेट करने पर, यानी इसको घुमाने पर, लॉक या अनलॉक करने पर, आपकी गाड़ी के चारों ही दरवाजे जो हैं वो लॉक और अनलॉक दोनों चीजें होती हैं। तो ये है अब इस गाड़ी का कैबिन। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो इसके इंटीरियर है ना, ये प्रॉपर आपको ब्लैक ना देने की बजाय थोड़ा सा ग्रे स्टोन जिसको हम कह सकते हैं, वो चीज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। मैं आपको सबसे पहले तो इसका बूट स्पेस दिखाता हूँ। यहाँ नीचे आपको लीवर दिया गया है, यहाँ से आप इसे खोल सकते हैं। फ्यूल फिलिंग लिड जो है उसको आप यहाँ से खोल सकते हैं। और आपको एक बार दोबारा से पीछे लेकर आता हूँ। अगर आप बूट खोलना चाहते हैं तो यहाँ पर आप मैनुअली चाबी को इंसर्ट कर कर भी खोल सकते हैं। वैसे ये है इसका बूट स्पेस। अगर मैं नंबर की बात करूँ कि ये कितने लीटर का है, तो 214 लीटर का बूट स्पेस आपको यहाँ पर मिलता है। पार्सल ट्रे इस वेरिएंट में नहीं मिलती। ये प्रॉपर एक बेंच फोल्डिंग सीट है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपकी पूरी सीट ही एक बार में फोल्ड होगी इस तरीके से। आपको कोई 60-40 वाला स्प्लिट रेशियो वगैरह आप अल्टो से उम्मीद वैसे भी नहीं रखते हैं, तो वो चीज़ आपको फिलहाल यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। एक प्रॉपर बेंच फोल्डिंग सीट आपके पास है। ऊपर भी टेलगेट में थोड़ी बहुत कवरिंग जो है वो आपको यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर हर चीज जो है वो आपको प्रॉपर कवर्ड मिलेगी। इससे अगर आप नीचे जाते हैं lxi वगैरह वेरिएंट के लिए, तो वहां पर ये साइड में आपको कवरिंग नहीं दी जाती है, लेकिन फिलहाल यहाँ पर काफी अच्छी तरीके से, नीट तरीके से इसको प्रॉपर कवर्ड रखा गया है। उसके बाद आप आइए यहाँ पर, यहाँ पर नीचे आपके पास एक स्पेयर व्हील है, सेम साइज का है, normal steel wheel R thirteen size का, कोई उसमें डिफरेंस है नहीं। टूलकिट वगैरह भी आपको यहाँ पर प्रॉपर देखने के लिए मिल जाती है। अब इसको यहाँ से जरा करते हैं क्लोज, और इधर आप देखिए फ्यूल फिलिंग लिड आपको कुछ इस तरीके से मिलेगी। और अगर आप सीएनजी चूज करते हैं ऑल्टो के लिए, अगर आपको सीएनजी चूज करनी है तो केवल एक यही वेरिएंट vxi ही आपके पास एक ऑप्शन रहता है, यही वेरिएंट सीएनजी में आता है, दूसरा कोई वेरिएंट आपके पास सीएनजी में अवेलेबल नहीं होता। अब आइए कैबिन में, तो सबसे पहले डोर पैड पर आप देखिए, डोर पैड पर जो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको स्पीकर मिलता है, एक ही यहाँ पर आपको स्पीकर इधर मिलेगा, एक स्पीकर आपको जो है वो उधर को ड्राइवर साइड में मिलेगा। पीछे स्पीकर्स जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलते। यहाँ पर आप देख लीजिए इस वेरिएंट में आपको सिर्फ दो ही स्पीकर मिलते हैं, चारों स्पीकर नहीं मिलते। जो इसका टॉप वेरिएंट है उसमें आपको चारों स्पीकर देखने के लिए मिलते हैं। आगे आपको पावर विंडोज मिलती हैं और उसके कंट्रोल आपको यहाँ पर सेंटर कंसोल के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के नीचे।
पीछे आपको पावर विंडोज नहीं मिलेंगी। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको इस तरीके से मैनुअली आपको रोल अप या रोल डाउन करने के लिए विंडोज को इस तरीके से लीवर जो है वो आपको दे देगा। चाइल्ड सेफ्टी लॉक आपको पीछे वाले डोर्स में इस तरीके से मिल जाता है। सब कुछ हार्ड प्लास्टिक है, ब्लैक फिनिश के साथ यहाँ पर डोर लीवर टॉगल मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ इन ओ को एडजस्ट करने के लिए। चलिए अब आप आइए इधर। सीट की जब बात होती है तो सीट्स देखिए सबसे पहली चीज फैब्रिक में है। जिस सेगमेंट की ये गाड़ी है, छोटू जो है हमारा, ये काफी बढ़िया सीट्स आपको डेफिनेटली ऑफर करता है। कंफर्टेबल है सीट्स, कुशनी भी काफी है, तो आपको बैठने वगैरह में डेफिनेटली कोई दिक्कत होती नहीं है। हाइट एडजस्टमेंट वगैरह इसमें आप कुछ नहीं आपको ऐसा मिलता, और हेडरेस्ट जो है वो भी आपको यहाँ पर प्रॉपर फिक्स मिलने वाले हैं। कैबिन में जब आप स्विच होंगे तो कैबिन में आपको क्या कुछ मिलता है, तो आपको यहाँ से एक बार जरा इसकी चाबी लगाते हैं, फिर आपको कैबिन में बताता हूँ कि यहाँ आपको क्या कुछ मिलेगा। तो ये देखिए, सबसे पहले तो आप स्टीयरिंग व्हील देख लीजिए। स्टीयरिंग व्हील आपको नॉर्मल इस तरीके से मिलेगा, कोई लेदर रैप वगैरह स्टीयरिंग व्हील जो है वो आपको डेफिनेटली देखने के लिए नहीं मिलता, ना ही इसके ऊपर कोई स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स हैं। सुजुकी का लोगो, airbag, airbag, total दो एयरबैग आपके पास है। इस वेरिएंट में टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं आता, लेकिन टॉप यानी वी एक्स आई प्लस में टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आता है। अगर आपको प्रॉपर फीचर लोडेड चाहिए तो आप वी एक्स आई प्लस के लिए जा सकते हैं। यहाँ पर आपको थोड़े बहुत शॉर्टकट कीज मिलेंगे, रोटर डायल्स मिलेंगे, ऑक्स और यहाँ पर आपका जो एक पोर्ट है आपको यूएसबी के लिए भी देखने के लिए मिलेगा। बीच में ये छोटी सी डिस्प्ले है जहाँ पर आपको अलर्ट वगैरह या फिर जो भी आप अपनी यहाँ पर सॉन्ग वगैरह या कुछ प्ले करेंगे तो उसकी डिस्प्ले आपको यहाँ पर डिस्प्ले के ऊपर दिख जाएगा। ये पावर विंडोज के कंट्रोल है, आगे की दो पावर विंडोज मिलती हैं उसके लिए। हैजार्ड लैम्प का स्विच है, मैनुअल एसी का सेटअप है, 12 वोल्ट का एक पावर सॉकेट आपके पास यहाँ पर रहेगा, थोड़ा स्टोरेज स्पेस, दो cup holder, 5 speed manual transmission. और अगर मैं यहाँ पर ग्लव बॉक्स की बात करूंगा तो आप देख सकते हैं एक डिसेंट सा साइज, गाड़ी के हिसाब से काफी सही साइज है। गाड़ी के मैनुअल और यहाँ पर फर्स्ट एड किट वगैरह रखने के बाद आप इजीली इसको फिर भी यूज कर पाएंगे। ऊपर जब आप स्विच होते हैं तो वाइजर की क्वालिटी डिसेंट सी है, आप बहुत अच्छी भी नहीं कह सकते और लो भी नहीं कह सकते इस सेगमेंट के हिसाब से, ठीक ठाक सी क्वालिटी आपको यहाँ मिलती है। फिक्स्ड आपके पास यहाँ पर रूफटॉप के ऊपर ग्रैब हैंडल्स हैं, सीट बेल्ट की हाइट फिक्स्ड है, आगे के हेडरेस्ट फिक्स्ड है, पीछे के हेडरेस्ट जो है वो भी आपको फिक्स्ड मिलेंगे, अभी हम उसकी भी बात करेंगे। कैबिन लाइट इस तरीके से आपको यहाँ पर हाइलोजन बेस देखने के लिए मिलती है। आईआरवीएम आपको यहाँ पर जरूर दिया गया जिसको आपको मैनुअली इस तरीके से खुद ही एडजस्ट करना है। और ड्राइवर साइड में भी वाइजर के ऊपर आपको कोई टिकट होल्डर वगैरह फिलहाल नहीं दिया जाता। एसी वेंट्स यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के देखने के लिए मिलेंगे। साइड में राउंड शेप में आपको जो एसी वेंट्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे क्लस्टर में तो क्लस्टर इसका प्रॉपर डिजिटल आपको मिलता है, जो कि अभी जो अल्टो आई थी उसी में इसको अपडेट किया गया था। यहाँ ऊपर आपको डिजिटल स्पीड, यहाँ पर जो है आपको फ्यूल की gauge, total odometers, time, trip A, trip B, side में मॉर्निंग लाइट्स जो है वो विजिबल होती हैं।
इधर अगर आप इसे प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए गाड़ी आपको क्या फ्यूल इकोनॉमी दे रही है, कितनी रेंज और कवर करेगी, टोटल ऑडोमीटर, ट्रिप ए, ये सारी डिटेल्स जो है वो आप यहाँ से डेफिनेटली एडजस्ट कर सकते हैं। इधर आपके पास स्टॉक रहेंगे वाइपर के, दूसरी साइड में हेडलैम्प के स्टॉक रहेंगे। और अगर मैं स्टीयरिंग के एडजस्टमेंट की बात करूंगा तो इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं आता, ये स्टीयरिंग जो है वो अपनी जगह पर फिक्स्ड रहेगा। यहाँ पर नीचे अगर आप देखेंगे तो हेडलाइट लेवलर आपको मिलता है और ये एक मैकेनिकल हेडलाइट लेवलर जो है वो आपको दिया गया, इलेक्ट्रिक नहीं। अगर आप देखना चाहते हैं कि इलेक्ट्रिक में और मैकेनिकल हेडलाइट लेवलर में क्या डिफरेंस होता है तो ऊपर आई बटन में आपको एक लिंक दे दूंगा, आप वहां जाकर देखिएगा। उसके बाद आप नीचे देखिए, स्पेस यहाँ पर काफी बढ़िया आपको मिलता है एबीसी पैडल के पास, तो उससे रिलेटेड फिलहाल आपको कोई दिक्कत फिलहाल यहाँ पर नहीं होगी। चलिए अब आप पीछे स्विच हो जाइए। पीछे जब आप आएंगे तो सीट्स में सबसे पहली चीज तो कुशनिंग वगैरह आपको अल्टीमेट मिलती है। अच्छी सीट्स जिसको हम कह सकते हैं सेगमेंट की, वो आपको यहाँ पर मिलती है। जिस साइज की गाड़ी है, क्योंकि इस गाड़ी का जो व्हील बेस है वो 2380 एम एम का है, 2380, 2380 एम एम के व्हील बेस के हिसाब से ये गाड़ी आपको काफी बढ़िया कैबिन में जो स्पेस है वो डेफिनेटली ऑफर करती है। ये जो आप नॉर्मल स्टील व्हील देख रहे हैं ना, इसमें व्हील कैप्स आपको कंपनी देती है या व्हील कवर्स आप कर लीजिए, वो आपको कंपनी देती है, तो वो फिलहाल अभी आपको यहाँ पर प्लेस्ड हुए हुए दिख जाएंगे। तो अगर जब भी आप कस्टमर को गाड़ी डिलीवर की जाती है तो वो व्हील कैप जो है वो यहाँ पर फिक्स कर दिए जाते हैं। उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं 3 पॉइंटेड सीट बेल्ट साइड वाले पैसेंजर्स के लिए, बीच वाले के लिए लैप बेल्ट आपको मिलेगी। फिक्स्ड हेडरेस्ट आपके पास यहाँ पर पीछे भी रहने वाले, सीटें बैठने में पीछे काफी सही है, कोई ऐसी खास दिक्कत नहीं होती। दो बड़े एडल्ट और एक बच्चा यहाँ पर पीछे आराम से बैठ जाता है। और मेरे हिसाब से ऑल्टो इसी सेगमेंट की गाड़ी है, एक छोटी अच्छी फैमिली कार जिसे हम कह सकते हैं वो डेफिनेटली ये है। पीछे वाली डोर ट्रिम वैसे तो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूं, तो यहाँ पर आप एक बार दोबारा देख लीजिए, सब हार्ड प्लास्टिक में है, ग्रे टोन आपको यहाँ पर प्रॉपर विजिबल हो जाएगी। मैनुअली यहाँ पर आपको लीवर दिया गया है विंडो को रोल अप या फिर रोल डाउन करने के लिए। चलिए अब करते हैं इसको यहाँ से क्लोज और यहाँ से जरा इसका एक बार हुड खोल लेते हैं, क्योंकि इंजन के मामले में गाड़ी आपको क्या कुछ ऑफर करती है वो अब मैं आपको यहाँ से बताता हूं कि ये छोटू आपके लिए क्या जनरेट करता है। इधर देखिए, ये है ऑल्टो k10 का इंजन बे 2023, बहुत ही शानदार 1 लीटर का आपके पास यहाँ पर के सीरीज का इंजन है, जिसे maruti कहता है के टेन सी। बहुत रिफाइन है, एक 3 सिलेंडर इंजन जरूर है। 3 सिलेंडर के हिसाब से जो एक 3 सिलेंडर इंजन का नेचर होता है वो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वाइब्रेशंस वगैरह जरूर फील होती है। अदरवाइज अल्टीमेट इंजन है, रिलायबल है, बहुत कम मेंटेनेंस मांगता है, वो सारी चीजें हैं। अब अगर मैं पावर फिगर्स की बात करूं तो ये ऑलमोस्ट जनरेट करता है 66 bhp।
ऊपर कोई इंसुलेशन वगैरह दी नहीं जाती। सामने अगर आप देखेंगे तो फायरवॉल के ऊपर भी आपको सीधा मेटल विजिबल होगा, यानी कोई आपको यहाँ पर भी फायरवॉल के ऊपर कवरिंग वगैरह नहीं दी जाती। अंडर बॉडी में भी आपके लिए कोई कवरिंग जो है वो अवेलेबल नहीं है। चलिए अब इसे करिए यहाँ से क्लोज और फिर आप आ जाइए जरा पीछे। पीछे जैसे ही आप देखते हैं ये छोटू आपको क्या रोड प्रेजेंस अब black colour के साथ आपको देगा। आप मुझे एक बार जरूर बताइए आपको black colour में लग कैसा रहा है। अभी तक आपके पास छह कलर ऑप्शन अवेलेबल थे, ये black colour अब सेवंथ एक कलर ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल है। एक इसका ब्लू कलर भी आता है, अर्थ गोल्ड भी आता है, जो बिल्कुल यूनिक सा लगता है। ब्लू कलर अगर आपको दिखाऊं तो वो सामने आपको दिख रहा होगा, ये देखिए कुछ ऐसा दिखता है इसका ब्लू कलर। लेकिन मुझे ब्लू से ज्यादा इस ब्लैक का ग्रेस जो है ना अल्टीमेट लग रहा है। छोटू आपको कैसा लग रहा है काले कलर के साथ? घर का छोटा बच्चा बिगड़ चुका है भाई साहब। तो अब आप मुझे बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलना कि लगा कैसा ये कलर स्पेशली आपको। ऑल्टो का रिव्यू तो हमने पहले भी किया है और ऑलरेडी चैनल पर वीडियोस पोस्टेड है। बस ये black colour को देखकर एक बार मन कर गया क्यों ना आपको ये कलर भी दिखाया जाए। कैसा लगा बताना जरूर। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आ गया होगा। आ गया है तो भाई साहब लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर करिएगा। बहुत जल्द आपसे मैं फिर से मिलने वाला हूँ एक नई वीडियो के साथ। इंतजार रहेगा आपको मेरा और मेरे को आपका। धन्यवाद।